आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Question is Which of the following statement is incorrect? हमें बताना है इनमेंसे कौन सा स्टेक्मेंट इनकरेक्ट है? फर्स्ट बोलागे है Nitrogen and Magnesium कि पॉल्यूट वाटर सेक्ड बोलागे है All pollutants सभी प्रदूशक है या फिर सभी पॉल्यूटेंट है थर्ड बोलागे कि Carbon Monoxide is the major environmental pollutant हमें बताना है कि इनमेंसे कौन सा जो होगा वो इनकरेक्ट है फर्स्ट बोलागे है Nitrogen and Magnesium can pollute water इसमें बोलागे कि Nitrogen and Magnesium जो होती वो पॉल्यूट कर सकती वाटर को तो नॉर्मल बीसिस पे तो नहीं कर सकती बट अगर Nitrogen बहुत जादा हो जाती है Magnesium बहुत जादा हो जाती है Phosphorus बहुत जादा हो जाता है तो वो हमारे water को और वो हमारे air को या environment को pollute कर सकता है तो ये बात सही है फिक है Second बोलागे है कि all pollutants यानि कि जो सभी प्रदूशक है तो दिको सभी हमारे प्रदूशी के pollutants नहीं होते ठीक है तो ये वाला statement हमारा incorrect होगा ठीक है थर्ड बोलागे है जो carbon monoxide है वो क्या होता है इस दाव major environmental तो देखो जो carbon monoxide होती है वो हमारा major environmental pollutant होता है देखो ये क्या होती है हमारी colorless होती है orderless होती है testless होती है तो और ये क्या होती है toxic air pollutant होती है क्या होती है toxic air pollutant होती है ठीक है तो इसे साब से ये भी हमारा correct है and fourth वो लगा है lichens are affected by sulfur dioxide तो ये विल्कुल correct है ये sulfur dioxide से affect होते है ठीक है तो इसे साब से हमारा option number second सही होगा क्योंकि ये जो है हमारा incorrect है Classics to 12 से लेके meet IIT जे ही means और advance के लेवल तक 10 मिलें से जादा students का भर होसा आज ही डाउनलोट करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 84444 उपर